अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम seventh class maths exercise number 5.3 करेंगे। क्वेश्चन नंबर वन है find the square root of the following by division method. Division method से आपने दिए गए जो नंबर्स हैं उनका स्क्वायर रूट फाइंड आउट करना है। क्वेश्चन नंबर वन का फर्स्ट पार्ट है seven twenty nine seven twenty nine का आपने स्क्वायर रूट लेना है, लेकिन डिवीजन मेथड से लेना है। डिवीजन मेथड के लिए आपने कुछ रूल्स फॉलो करने हैं। फर्स्ट रूल इसका ये है कि आपने जब इसको डिवाइड करना है तो सिंगल डिजिट नहीं लेना, बल्कि परफेक्ट स्क्वायर्स लेने हैं। वन वन ज़ा वन, टू टू ज़ा फोर, थ्री थ्री ज़ा नाइन, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, इस तरह से आपने परफेक्ट स्क्वायर्स लेने हैं। सेकेंड रूल इसका ये है कि आपने राइट साइड से इसके पेयर्स बनाने हैं। इसका एक पेयर बनेगा, सेवन आपके पास बच गया, it's mean कि आप सेवन को पहले सॉल्व करोगे। परफेक्ट स्क्वायर्स लोगे आप, सेवन आ जाए या सेवन से छोटी वैल्यू आ जाए। टू टू ज़ा फोर लेते हैं, टू टू ज़ा फोर, सेवन में से फोर माइनस करोगे आपके पास आ जाएगा थ्री। अब नेक्स्ट जब आपने नेक्स्ट वैल्यू नीचे उतारनी है तो आपने एक डिजिट नहीं लेना, बल्कि पूरा पेयर जो है वो नीचे लेके आना है। ट्वेंटी नाइन आ जाएगा। यहाँ आपने ये जो दो डिजिट है आपके पास, इन दोनों को प्लस करके लिखना है। टू और टू कितना हो जाएगा, फोर। अब आपने जब फोर के साथ आपने किसी ऐसी वैल्यू को करना है कि आपके पास थ्री ट्वेंटी नाइन पूरी वैल्यू आ जाए या इससे छोटी वैल्यू आ जाए। फोर है, फोर को फॉर एग्जांपल अगर आप थ्री के साथ करना चाहते हो तो थ्री को आपने टू टाइम लिखना है। टू टाइम लिख के फिर आपने मल्टीप्लाई करना है। थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, वन ट्वेंटी नाइन, ये बहुत छोटी वैल्यू आ गई है। अब आप फोर को किससे करना चाह रहे हो, सेवन से करना चाह रहे हो, तो सेवन को भी टू टाइम लिखोगे क्योंकि आपने परफेक्ट स्क्वायर के साथ करना है इसको। सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, नाइन लिखा, फोर कैरी, सेवन फोर ज़ा twenty eight, twenty nine, thirty, thirty one and thirty two. Three twenty nine आपके पास पूरी वैल्यू आ गई है। सेवन टू टाइम है, एक सेवन जो है वो यहाँ फोर के साथ आएगा और एक सेवन आप ऊपर आंसर के साथ लिखोगे। ये आपके पास आ गया three twenty nine. Seven twenty nine का परफेक्ट स्क्वायर जो है वो आपके पास ट्वेंटी सेवन आ गया। क्वेश्चन नंबर टू है आपके पास, find the square root of the following common fractions by division method. आपने डिवीजन मेथड से जो कॉमन फ्रैक्शंस आपके पास दी गई हैं आपने उनका स्क्वायर रूट फाइंड आउट करना है। क्वेश्चन नंबर टू का फर्स्ट पार्ट है thirty six by forty nine, आपने इसका परफेक्ट स्क्वायर लेना है डिवीजन मेथड से। थर्टी सिक्स और फोर्टी नाइन का होल स्क्वायर लिया, उसके परफेक्ट स्क्वायर लिया, उसके बाद आपने थर्टी सिक्स का सेपरेट लेना है और फोर्टी नाइन का सेपरेट लेना है। थर्टी सिक्स का पेयर बनाया आपके पास सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स और फोर्टी नाइन का भी आपने इसी तरह से स्क्वायर रूट लेना है, आपके पास सेवन सेवन फोर्टी नाइन आ जाएगा। थर्टी सिक्स का स्क्वायर रूट सिक्स आ गया और फोर्टी नाइन का स्क्वायर रूट जो है वो सेवन आ गया। एक्सरसाइज नंबर 5.3 का 5.3 का सम नंबर थ्री है, find the square root of the following decimals by division method. Division method से आपने जो डेसिमल्स आपको दिए गए उनका स्क्वायर रूट फाइंड आउट करना है। क्वेश्चन नंबर थ्री का फर्स्ट पार्ट है zero point zero five two nine, इसका आपने स्क्वायर रूट फाइंड आउट करना है। स्क्वायर रूट फाइंड आउट करने, डेसिमल के स्क्वायर रूट फाइंड आउट करने के लिए आपने क्या करना है, आपके पास ये जो ज़ीरो और डेसिमल पॉइंट है इसको आप ऊपर ले जाओगे, अब आपने राइट साइड से इसके पेयर्स बनाने हैं। आपके पास ये है फाइव। परफेक्ट स्क्वायर लोगे, आपके पास फाइव या फाइव से छोटी वैल्यू आनी चाहिए, टू के साथ करेंगे, टू टू ज़र फोर, माइनस करेंगे फाइव में से फोर माइनस किया वन, नेक्स्ट पूरा पेयर जो है वो नीचे आ जाएगा। यहाँ आपके पास टू और टू फोर होगा। अब आपने फोर को किसी ऐसे डिजिट के साथ मल्टीप्लाई करना है कि आपके पास वन ट्वेंटी नाइन पूरी वैल्यू आ जाए। परफेक्ट स्क्वायर लेना है आपने, थ्री लेंगे, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, वन ट्वेंटी नाइन पूरी वैल्यू आ गई है। ये थ्री आप यहाँ लिखोगे और दूसरा थ्री जो है वो ऊपर आंसर में आ जाएगा। वन ट्वेंटी नाइन, इट्स मीन कि आपने zero point zero five two nine का परफेक्ट स्क्वायर लिया है डिवीजन मेथड से, तो आपके पास आंसर आया ज़ीरो पॉइंट टू थ्री।